दोस्तों, स्वागत है आपका आज की हमारी इस वीडियो में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम Mig 31 एयरक्राफ्ट के बारे में बात करने वाले हैं। ये एक सुपरसोनिक इंटरसेप्टर एयरक्राफ्ट है जिसे कि सोवियत एयर फोर्सेस के लिए डेवलप किया गया था। इसे मिकोयन डिज़ाइन ब्यूरो ने डिज़ाइन किया था और इसे Mig 25 फॉक्सबैट एयरक्राफ्ट की रिप्लेसमेंट के तौर पर डिज़ाइन किया गया था। ये Mig 25 एयरक्राफ्ट के ऊपर बेस्ड है और उसके बहुत सारे डिज़ाइन एलिमेंट्स को शेयर करता है। Mig 25 फॉक्सबैट एयरक्राफ्ट के बारे में तो आप जानते ही होंगे, इस एयरक्राफ्ट को इंडियन एयरफोर्स बहुत लंबे समय तक सीक्रेटली ऑपरेट करती रही थी। Mig 25 और Mig 31 एयरक्राफ्ट दोनों ही दुनिया के सबसे ज़्यादा तेज़ उड़ने वाले combat jets में से एक हैं। ये अभी रशियन एयरफोर्स और कजाकिस्तान की एयरफोर्स इस्तेमाल करती है। तो चलिए अभी इस एयरक्राफ्ट के बारे में जानते हैं और ये भी जानते हैं कि इस एयरक्राफ्ट में ऐसा खास क्या है कि ये इतनी ज़्यादा स्पीड से उड़ सकता है और अभी के वॉरफेयर में इसका क्या रोल है। Mig 31 फॉक्सहाउंड एक long range two seat supersonic interceptor aircraft है। इसकी पहली फ्लाइट सितंबर 1975 में हुई थी। जब Mig 31 एयरक्राफ्ट को डेवलप किया गया था तो तब इसे state of the art digital avionics के साथ इक्विप किया गया था। Mig 31 एयरक्राफ्ट हर तरह की वेदर कंडीशंस में काम कर सकता है और ये पहला सोवियत फाइटर एयरक्राफ्ट था जिसमें true look down and shoot down capabilities थी। अभी तक 500 से ज़्यादा Mig 31 एयरक्राफ्ट प्रोड्यूस किए गए हैं, जिसमें 370 एयरक्राफ्ट रशियन एयरफोर्स को डिलीवर किए गए थे और 30 एयरक्राफ्ट कजाकिस्तान की एयरफोर्स के साथ सर्विस में हैं। जो बाकी बचे एयरक्राफ्ट थे उनको सभी को अलग अलग अपग्रेड प्रोग्राम्स में अलग अलग वेरिएंट्स में अपग्रेड किया गया था। अभी रशिया की मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने अनाउंस किया है कि वो Mig 31 एयरक्राफ्ट को अपग्रेड करने वाले हैं। जो पहले Mig 25 एयरक्राफ्ट था वो लो एल्टीट्यूड्स के ऊपर आसानी से नहीं उड़ सकता था। उसमें इनएफिशिएंट टर्बोजेट इंजन्स का इस्तेमाल किया गया था, जिससे इसकी सुपरसोनिक स्पीड्स के ऊपर जो कॉम्बैट रेंज है वो कम हो जाती थी, जिसके कारण इसके इंजन के खराब होने का भी खतरा रहता था। Mig 25 फॉक्सबैट एयरक्राफ्ट की सभी कमियों को दूर करने के लिए Mig 31 एयरक्राफ्ट को डेवलप किया गया था, जो कि लो एल्टीट्यूड्स के ऊपर भी उड़ सकता था और रिक्वायर्ड सुपरसोनिक स्पीड के ऊपर भी उड़ सकता था। इसमें एक ज़्यादा advanced efficient low bypass ratio turbofan engine इस्तेमाल किया गया था, जिससे इसकी कॉम्बैट रेंज भी इंक्रीज हो गई थी। इस एयरक्राफ्ट की प्रोडक्शन 1979 में शुरू हुई थी और ये 1982 में पूरी तरह ऑपरेशनल हो गया था। जब सोवियत यूनियन का कोलैप्स हुआ तो तब 20% Mig 31 एयरक्राफ्ट को सर्विस से रिमूव कर दिया गया था, लेकिन जो Mig 31 एयरक्राफ्ट की पूरी फ्लीट में से 75% एयरक्राफ्ट थे वो रशियन एयरफोर्स में 2006 तक वापस आ चुके थे, जब रशिया की इकॉनमी काफ़ी स्ट्रांग हो गई थी। Mig 31 एयरक्राफ्ट के डिज़ाइन के बारे में अगर हम बात करें तो इसकी एक हाईली एरोडायनेमिक स्ट्रीमलाइन बॉडी है, जो कि इसे हाई स्पीड्स के ऊपर उड़-, उड़ने की क्षमता देती है और उसके साथ ही लो एल्टीट्यूड्स के ऊपर भी उड़ने की क्षमता देती है।
इसे ऐसे डिज़ाइन किया गया है कि ये मल्टीपल टारगेट्स को एक ही टाइम पर हाई एल्टीट्यूड्स के ऊपर ट्रैक कर सके और इसका जो एयर फ्रेम है वो अलग अलग मटेरियल से बना है। इसमें वेल्डेड निकल स्टील का इस्तेमाल किया गया है और इसमें टाइटेनियम और एल्यूमिनियम एलॉय और दो परसेंट कंपोजिट्स का इस्तेमाल किया गया है। MiG 31 एयरक्राफ्ट के कॉकपिट के बारे में अगर हम बात करें तो इसमें डिजिटल एवियोनिक्स का इस्तेमाल किया गया है, इसमें मल्टी फंक्शन डिस्प्लेस का इस्तेमाल किया गया है और लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्लेस का इस्तेमाल किया गया है। इस एयरक्राफ्ट के दोनों कॉकपिट्स में जीरो जीरो इजेक्शन सीट्स का इस्तेमाल किया गया है। इसके फ्रंट कॉकपिट में पायलट बैठता है और जो रियर कॉकपिट है उसमें वेपन सिस्टम ऑफिसर बैठता है, जो कि इसके रडार ऑपरेशंस को कंट्रोल करता है और इसके वेपन डिप्लॉयमेंट को भी, जिससे पायलट के ऊपर वर्कलोड काफ़ी कम पड़ता है और दोनों की एफिशिएंसी काफ़ी इंक्रीज होती है। MiG 31 दुनिया का पहला ऐसा एयरक्राफ्ट था जिसमें एक फेस्ड एरे रडार का इस्तेमाल किया गया था और 2013 तक ये कि दुनिया के पहले ऐसे एयरक्राफ्ट में से एक था जो कि independently long range air to air missiles को फायर कर सकता था। ये दुनिया का पहला ऑपरेशनल फाइटर था जिसमें एक passive electronically scanned array radar लगाया गया था, जिसका नाम था जैसलन एस एट हंड्रेड। इसकी मैक्सिमम रेंज फाइटर एयरक्राफ्ट के साइज़ वाले टारगेट्स के लिए 200 किलोमीटर थी और ये 10 टारगेट्स को एक ही टाइम पर ट्रैक कर सकता था और एक ही टाइम पर 4 टारगेट्स को अटैक कर सकता था। इसमें विम्पल आर थर्टी थ्री मिसाइल का इस्तेमाल किया गया था। इस एयरक्राफ्ट में रडार के साथ ही एक infrared search and track system भी लगाया गया था। इसमें आर के आर एल डी एन और A P D five eighteen digital secure data links का भी इस्तेमाल किया गया था। ये data link ground control centres के साथ कम्युनिकेट करने के लिए इस्तेमाल किए जाते थे और जो A P D five hundred eighteen data link था वो MiG 31 एयरक्राफ्ट को ज़्यादा से ज़्यादा फोर MiG 31 एयरक्राफ्ट जो कि उसके साथ उड़ रहे हों उनके साथ ऑटोमेटिकली रडार जनरेटेड डेटा को एक्सचेंज करने की क्षमता प्रोवाइड करता था। इसके साथ ही ये दूसरे एयरक्राफ्ट जिनमें कम सोफिस्टिकेटेड एवियोनिक्स थे जैसे कि MiG 23, MiG 25, MiG 29 और सुखोई 27, उनके साथ भी रडार डाटा शेयर करने की क्षमता प्रोवाइड करता था। जो MiG 31 एम और MiG 31 डी और MiG 31 B M standard aircraft हैं उनको जैसलन एम रडार के साथ अपग्रेड किया गया है। इनमें एक बड़ा एंटीना है और इनकी जो डिटेक्शन रेंज है वो भी काफ़ी ज़्यादा है। ऐसी जानकारी है कि ये एक बड़े टारगेट जैसे कि एक ए बॉक्स के लिए 400 किलोमीटर दूर से ही ट्रैक करने की क्षमता रखता है और ये रडार 24 टारगेट्स को एक ही टाइम पर ट्रैक कर सकता है और 6 टारगेट्स को एक ही टाइम पर एंगेज कर सकता है।
और इसके साथ ही इसकी जो स्पीड डिटेक्शन कैपेबिलिटी है उसे मैक 5 से मैक 6 तक इम्प्रूव कर दिया गया है, यानी कि ये बहुत ज़्यादा तेज़ी से उड़ने वाले टारगेट्स को भी बहुत ज़्यादा हाई प्रोबेबिलिटी के साथ डिस्ट्रॉय करने की क्षमता रखता है। MiG 31 BM दुनिया के कुछ इकलौते ऐसे एयरक्राफ्ट में से एक है जो कि बहुत ज़्यादा लो उड़ने वाली क्रूज मिसाइल्स को इंटरसेप्ट और डिस्ट्रॉय करने की क्षमता रखता है। इसके आर्मामेंट की अगर हम बात करें तो इसमें एक G S H six twenty three twenty three millimetre cannon का इस्तेमाल किया गया है, जिसमें 260 राउंड्स का इस्तेमाल किया जाता है। इसकी जो मेन आर्मामेंट है या जो main air to air missile है वो R thirty three air to air missile है। J K H thirty one long range missiles को भी कैरी कर सकता है, जिसकी रेंज 200 किलोमीटर तक बताई जाती है। और ये चार R thirty three long range missiles को कैरी कर सकता है, जिनकी रेंज 300 किलोमीटर तक बताई जाती है। और ये आर थर्टी सेवन मिसाइल को भी कैरी कर सकता है, जो कि एक लॉन्ग रेंज मिसाइल है और इसकी रेंज भी 280 किलोमीटर है। विम्पल आर थर्टी सेवन एम एक Russian hypersonic air to air missile है, जिसकी रेंज काफ़ी ज़्यादा है। MiG 31 एक ऐसा एयरक्राफ्ट जो कि दुनिया की सबसे ज़्यादा लॉन्ग रेंज वाली एयर टू एयर मिसाइल्स को कैरी करता है। इसके साथ ही ये R seventy three short range I R missiles को भी कैरी करता है और इसके साथ ही ये R seventy seven medium range missiles को भी कैरी करता है, जिसकी रेंज 100 किलोमीटर तक की बताई जाती है। इसके साथ ही ये दूसरे वेपन्स को भी कैरी करता है, जैसे कि K H thirty one P missile और K H fifty eight anti radiation missile. और इसके साथ ही इसकी जो अभी तक की सबसे ज़्यादा पावरफुल मिसाइल बताई जाती है वो है K H forty seven M two Kinzhal high precision hypersonic aeroballistic missile, जिसकी रेंज 2000 किलोमीटर तक बताई जाती है और इसकी स्पीड मैक 10 की है और ये फ़्लाइट के हर स्टेज के ऊपर मनूवर कर सकती है, यानी कि इस मिसाइल को गिरा पाना बहुत मुश्किल है और ये कन्वेंशनल और न्यूक्लियर वॉरहेड्स दोनों को कैरी कर सकती है। ये ऐसी मिसाइल है जिसने MiG 31 एयरक्राफ्ट को long range strike capabilities provide की हैं। जो MiG 31 एयरक्राफ्ट है उसका मेन रोल इंटरसेप्टर रोल है, लेकिन इस मिसाइल ने इस एयरक्राफ्ट को बहुत लॉन्ग रेंज स्ट्राइक कैपेबिलिटीज दे दी हैं और किंजाल दुनिया की पहली hypersonic मिसाइल्स में से एक है। इसके मैक्सिमम टेक ऑफ वेट के बारे में अगर हम बात करें तो इसका maximum take off weight 46,200 kilogram का है और ये 16,130 किलोग्राम तक के इंटरनल फ्यूल को कैरी कर सकता है और इसके साथ ही ये एक्सटर्नल फ्यूल टैंक्स के साथ भी फ्यूल कैरी कर सकता है। इसमें दो इंजन का इस्तेमाल किया जाता है, जो है D thirty F six after burning turbofan engines, जो कि 93 के एन का ड्राई थ्रस्ट जनरेट करते हैं और 152 के एन का एक इंजन आफ्टर बर्नर के साथ थ्रस्ट जनरेट करता है। इसकी मैक्सिमम स्पीड के बारे में अगर हम बात करें तो ये 3000 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से उड़ सकता है और इसकी क्रूज स्पीड 2500 किलोमीटर पर आवर की है। इसकी रेंज के बारे में अगर हम बात करें तो दो ड्रॉप टैंक्स के साथ इसकी रेंज 3000 किलोमीटर तक है। इसकी कॉम्बैट रेंज 1450 किलोमीटर तक की है।
इसकी सर्विस सीलिंग के बारे में अगर हम बात करें तो ये 82,000 फीट से ज़्यादा की ऊंचाई के ऊपर ऑपरेट कर सकता है। इस एयरक्राफ्ट ने मैक्सिमम altitude के मामले में बहुत ज़्यादा नए रिकॉर्ड एस्टेब्लिश किए हैं। 1977 में इस एयरक्राफ्ट ने 1,23,520 फीट की ऊंचाई को अचीव किया था और इसके बाद इसने फिर से एक नया हाइट रिकॉर्ड एस्टेब्लिश किया था जब इसने केवल चार मिनट में पैंतीस हज़ार मीटर की ऊंचाई को अचीव कर लिया था। और इसके बाद 1975 में इस एयरक्राफ्ट ने तीस हज़ार मीटर के altitude को केवल तीन मिनट 9.8 सेकंड्स में अचीव किया था। इसमें एट हार्ड पॉइंट्स हैं। इस एयरक्राफ्ट की टेक्नोलॉजी के बारे में अगर हम बात करें तो ये एयरक्राफ्ट अभी मॉडर्न स्टैंडर्ड्स के मामले में काफ़ी पुराना हो चुका है और अभी इसे अपग्रेड करने का प्लान है। और इसके बाद इसका एक नया वेरिएंट डेवलप किया जा रहा है जो कि जिसे MiG 41 एयरक्राफ्ट का नाम दिया गया है, जो कि इस एयरक्राफ्ट को रिप्लेस करने वाला है। MiG 41 aircraft four Mach की रफ्तार को अचीव कर सकेगा, ऐसा रशिया की मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस कहती है। इस एयरक्राफ्ट के ऊपर काम 2013 से ही चल रहा है। Mig 31 एयरक्राफ्ट अपनी hypersonic missile के साथ एक बार फिर से चर्चा में आ गया है। इस मिसाइल के साथ इस एयरक्राफ्ट को बहुत ज़्यादा खतरनाक कैपेबिलिटी मिल जाती है। एक तो इस एयरक्राफ्ट की खुद स्पीड बहुत ज़्यादा है और इसको एक hypersonic missile मिल जाने के साथ ये दुश्मन के ऊपर बहुत तेज़ी से अटैक कर सकता है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो आप इसको जरूर लाइक और शेयर करें। Thanks for watching this video. जय हिंद, जय भारत।